नमस्कार दोस्तों, जय हिंद। स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब परिवार RS STUDY TRICK परिवार में। तो रोजाना की बातें आज की क्लास को कंटिन्यू करते हुए हम लेकर आए हैं आप सभी के लिए 20 मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो विशेषकर सेना भर्ती परीक्षा के गणित और रीजनिंग के पैटर्न पर आधारित है। और यदि आप सेना भर्ती की तैयारी कर रहे हो और आप अपना आकलन करना चाहते हो तो इन 20 में से आपको 14 प्लस का टारगेट रखना होगा और अंत में कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना होगा कि 20 में से आप कितने सही कर पाए। साथ ही इन सभी वीडियो की पीडीएफ फाइल और अनेक प्रकार के नोट्स प्राप्त करना चाहते हो तो आज ही हमारे Telegram चैनल को ज्वाइन कर लीजिए, जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। इसके अलावा यदि आप राम सिंह यादव की पुस्तक के पूरे 50 पेपर सेट देखना चाहते हो तो उसकी प्लेलिस्ट का लिंक भी नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। और जो लेटेस्ट बुक है नई 2022 वाली, उसके पार्ट दर पार्ट आपके पेपर कंटिन्यू चल रहे हैं, जिसके हम 20 पेपर कंप्लीट कर चुके हैं और आगे वो भी कंटिन्यू चलते रहेंगे। तो उनकी भी नोटिफिकेशन पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल को ऑन कर लीजिए। चलते हैं पहले क्वेश्चन की ओर। पहले हम 15 क्वेश्चन गणित के करेंगे और लास्ट के 5 क्वेश्चन आपके रीजनिंग के होंगे, जो वही सिलेक्टेड क्वेश्चन होंगे जो बार बार परीक्षाओं में पूछे गए हैं और आगामी दृष्टि से भी महत्वपूर्ण दिखाई देते हैं। तो पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर दिया गया है, रेलगाड़ी से संबंधित क्वेश्चन है। क्वेश्चन है कि 270 मीटर लंबी रेलगाड़ी एक टेलीफोन के खंभे को 18 सेकंड में पार कर जाती है तो रेलगाड़ी की चाल कितनी होगी। तो चाल से संबंधित आप सभी को पता है कि चाल का नाम लेते ही आपके दिमाग में आता है दूरी बटा समय। ठीक है, अब हमें देखना है दूरी कौन सी होगी और यहाँ पे समय कौन सी हो, कौन सा होगा। तो दूरी बटा समय, तो आपको दो बातें ध्यान रखना है। पहली बात यह कि जब रेलगाड़ी एक खंभे को, एक व्यक्ति को या एक बिंदु को पार करती है, ऐसी स्थिति में कुल दूरी कितनी होगी, वही होगी जो रेलगाड़ी की लंबाई दी गई होगी। क्योंकि खंभे की तो कोई लंबाई नहीं होती है, एक व्यक्ति की कोई लंबाई नहीं होती है, ठीक है, दूरी कवर नहीं करेगा, लंबाई ऊंचाई होती है, और एक बिंदु की कोई दूरी कवर नहीं होगी। तो दूरी कितनी हो जाएगी, केवल ये रेलगाड़ी की लंबाई हो जाएगी 270। और समय को कितना दिया गया, समय दिया गया 18 सेकंड। अब यदि दूसरी स्थिति हमारे पास यह आ जाए कि एक रेलगाड़ी जब एक प्लेटफॉर्म को पार करती है, एक पुल को पार करती है या फिर एक सुरंग को पार करती है, ऐसी स्थिति में दूरी कितनी हो जाती। ऐसी स्थिति में जो रेलगाड़ी की लंबाई है वो तो होती ही, इसके अलावा जो प्लेटफॉर्म की लंबाई है वो जुड़ जाती है, या फिर सुरंग की लंबाई है वो जुड़ जाती है, या फिर किसी पुल को पार कर रही है, ब्रिज को पार कर रही है, उसकी लंबाई जुड़ जाती। परंतु हमारे पास तो खंभा दिया गया केवल, तो खंभे की कोई दूरी काउंट नहीं होगी। तो 270 बट्टे अठारह ये क्या निकल कर आएगी, रेलगाड़ी की चाल। परंतु आपको पता है कि 270 तो कितने दिए गए, मीटर दिए गए, 18 दिए गए सेकंड। परंतु आपके ऑप्शन में तो सभी में किलोमीटर प्रति आवर, किलोमीटर प्रति आवर, किलोमीटर प्रति आवर है। तो जब भी मीटर प्रति सेकंड को किलोमीटर प्रति आवर में बदलते हैं तो अठारह बटे पाँच से गुणा करते हैं, ठीक है। और जब मीटर प्रति किलोमीटर प्रति आवर है और मीटर प्रति सेकंड में बदलते हैं तो इसका उल्टा पाँच बटे अठारह से कर देते।
अठारह से अठारह कैंसिल, पाँच का भाग दो सौ सत्तर में कितनी बार जाएगा, पाँच पंजे पच्चीस, सत्ताईस में से पच्चीस जाएंगे, दो शेष पल बचेंगे, जीरो उतारेंगे तो पाँच सौ के बीस, चौवन किलोमीटर प्रति आवर उस रेलगाड़ी की चाल हो जाएगी। ऑप्शन नंबर डी राइट हो जाएगा। तो यह बिल्कुल आसान सा क्वेश्चन था और बार बार पूछा जाने वाला क्वेश्चन भी है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया कि एक थैली में दस पैसे तथा पच्चीस पैसे के कुल एक सौ पचास सिक्के हैं, जिनका मूल्य चौबीस रुपये है। दस पैसे के सिक्कों की संख्या कितनी है? यह क्वेश्चन मिश्रण से संबंधित क्वेश्चन है। कल एक क्वेश्चन बताया था आपको कि पंद्रह सौ रुपये की राशि कुछ भाग दस प्रतिशत पर दिया, कुछ सात प्रतिशत पर दिया, फिर आपको बताना था। सेम उसी तरह से इस क्वेश्चन को हमें करना है। हमें देखना है कि कुछ सिक्के तो हमारे पास है दस पैसे के और कुछ सिक्के है पच्चीस पैसे के और कुल सिक्के है एक सौ पचास। तो यदि हमारे पास सभी एक सौ पचास सिक्के दस पैसे के होते तो कितने रुपए होते? एक सौ पचास इंटू दस, अर्थात हम कह सकते हैं पंद्रह सौ पैसे, और पंद्रह सौ पैसे मतलब कितने हो जाएंगे, एक रुपये में सौ पैसे, तो पंद्रह रुपये हो जाते। अब दूसरी स्थिति ये आती है कि सभी एक सौ पचास सिक्के पच्चीस पैसे के होते तो कितने होते? पच्चीस को एक सौ पचास से गुणा कर देते, पच्चीस को एक सौ पचास से गुणा करते तो हमारे पास कितने आ जाते, जीरो, पच्चीस पंजे एक सौ पच्चीस, पच्चीस और बारह सैंतीस, सैंतीस सौ पचास, मतलब पैसे तो सिक्के कितने हो, सॉरी रुपए कितने हो जाते, सैंतीस पॉइंट पाँच रुपये। तो यदि सभी सिक्के दस पैसे के हैं तो पंद्रह रुपये हो रही है, सभी सिक्के पच्चीस पैसे के हैं तो सैंतीस पॉइंट पाँच रुपये हो रहे हैं। परंतु आपके प्रश्न में दिया गया है कि इनका मूल्य तो मात्र चौबीस रुपये है, तो यहाँ पे हमने लिख दिया चौबीस। अब आपको इसका अनुपात निकालना, अनुपात कैसे, इनका अंतर इनके नीचे लिखना यहाँ पे और इनका अंतर यहाँ पे लिखना, तो दस पैसे और पच्चीस पैसे के सिक्कों का अनुपात निकल कर आ जाएगा। पंद्रह और चौबीस का अंतर होता है नौ, सैंतीस पॉइंट पाँच और चौबीस का अंतर होता है तेरह पॉइंट पाँच, ठीक है। तो दस पैसे और पच्चीस पैसे के सिक्कों का अनुपात आ गया तेरह दशमलव पाँच अनुपात नौ। यह दशमलव हटाने के लिए इसके हम एक जीरो लगा देंगे तो एक सौ पैंतीस अनुपात नब्बे क्या आ गया, इनका अनुपात आ गया। इन अनुपातों को हम काट कर सरल कर सकते हैं। पंद्रह से एक सौ पैंतीस नौ बार कटते हैं और छकड़े नब्बे अर्थात छः बार कटते हैं। नौ अनुपात छः के अनुपात में वो सिक्के हैं। कभी कभी सीधा अनुपात से रिलेटेड क्वेश्चन पूछ लेते हैं तो नौ अनुपात छः आपका सही उत्तर होता। और काटते तो हमारे पास तीन से तीन बार और दो बार, तो तीन अनुपात दो हो जाते, परंतु हम इतने में ही उत्तर निकाल लेंगे। अब पूछा है कि दस पैसे के सिक्के, अनुपात आया नौ अनुपात छः, तो दस पैसों वालों का अनुपात आ गया नौ, कुल अनुपात कितना हो गया नौ और छः पंद्रह, कुल सिक्के कितने दिए गए एक सौ पचास। तो हमें क्या करना है, पंद्रह का भाग देना एक सौ पचास में दस बार, दस को नौ से गुणा करेंगे नब्बे आ जाएंगे। और यदि सॉरी पच्चीस पैसे के पूछते तो हम यहाँ पे छः उतार देते और छः को दस से गुणा करते साठ आ जाते। तो नब्बे सिक्के तो दस पैसे के है और साठ सिक्के पच्चीस पैसे के। ऑप्शन नंबर ए राइट हो जाएगा। यहाँ पे यदि आपके पास समय है तो आप उत्तर की जांच कर सकते हो कि आपने जो उत्तर किया वो सही है या गलत। तो दस पैसे के नब्बे सिक्के हैं तो कितने रुपए हो जाएंगे, नौ रुपए हो जाएंगे। पच्चीस पैसे के साठ सिक्के हैं तो कितने रुपए हो जाएंगे, पच्चीस छक्के एक सौ पचास, अर्थात हम कह सकते हैं पंद्रह रुपये हो जाते हैं। पंद्रह और नौ चौबीस रुपये हो रही है जो कि आपके प्रश्न में दिया गया, मतलब आपका उत्तर बिल्कुल सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किसी धन पर छह वर्ष का साधारण ब्याज मूलधन के तीस प्रतिशत के बराबर होता है, कितने वर्ष में यह मूलधन के बराबर होगा? तो तीस प्रतिशत के बराबर हो रहा है पहले छह वर्ष में, और यह बताना कि मूलधन के बराबर कितने, बराबर मतलब मूलधन हमेशा कितना होता है, सौ प्रतिशत होता है। तो सौ प्रतिशत मूलधन होता है और सौ प्रतिशत ही हमारे पास क्या होना चाहिए, ब्याज होना चाहिए। साधारण ब्याज से संबंधित एक चीज आपको ध्यान रखनी है हमेशा हमेशा, ये आपको क्वेश्चनों को आसानी से सरल करने में भी मदद करेगी कि साधारण ब्याज हमेशा दर प्रतिशत या समय और दर के गुणनफल के बराबर होता है उसका प्रतिशत, ठीक है। तो समय दिया गया छः वर्ष, दर हमारे पास दी नहीं गई है और प्रतिशत दिया गया तीस, तो दर कितनी हो जाएगी, छः गुणा में पक्षांतरण कर देंगे भाग में, तो पाँच छक्के तीस, पाँच प्रतिशत दर आ गई। अब हमारे पास ये स्पष्ट हो गया कि दर आ गई पाँच प्रतिशत और समय, अब हमें जो समय ज्ञात करना, इतने देर समय दिया गया था तीस प्रतिशत के अकॉर्डिंग दिया गया था। अब हमें जो समय ज्ञात करना है वो किसके अकॉर्डिंग, बराबर मतलब कितना प्रतिशत होता है, कुल मूलधन सौ प्रतिशत होता है, तो सौ प्रतिशत के अकॉर्डिंग ज्ञात करना। और दर हमने निकाल ली पाँच, बराबर क्या कर देंगे सौ, पाँच गुणा में है पक्षांतरण कर देंगे तो भाग में, तो कितना आ जाएगा बीस वर्ष में यह मूलधन के बराबर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर बी राइट हो जाएगा यहाँ पे। आशा है आसान क्वेश्चन था, आसानी से समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर दिया गया है कि किसी धन पर दस प्रतिशत वार्षिक दर से दो वर्ष के चक्रवृद्धि ब्याज और साधारण ब्याज का अंतर पैंसठ रुपये है तो वो धन कितना है। जब आप दो वर्ष के चक्रवृद्धि ब्याज और साधारण ब्याज की एक छोटी सी ट्रिक आप समझ लोगे तो इस प्रकार के क्वेश्चन मात्र कुछ ही सेकंडों में हल कर दोगे। दो वर्ष का साधारण ब्याज और चक्रवृद्धि ब्याज, ये लाइन नोट कर लेना कि हमेशा किसके बराबर होता है, हमेशा आर स्क्वायर बटे सौ प्रतिशत के बराबर होता है। जहां पर आर क्या होगी, आपकी दर होगी। दर दी गई है दस इंटू दस बट्टे क्या करना है सौ, स्क्वायर का मतलब दो बार लिखना, जीरो से जीरो और जीरो से जीरो, तो दस प्रतिशत दर है तो इन दोनों का अंतर कितना होगा, एक प्रतिशत के बराबर होगा। और अंतर दिया कितना गया, पैंसठ रुपए दिया गया, तो पैंसठ क्या है, एक प्रतिशत के बराबर है। मूलधन हमेशा कितना होता है, सौ प्रतिशत होता है, तो पैंसठ को सौ से गुणा करेंगे तो कितने रुपए थे, पैंसठ सौ रुपए का दस प्रतिशत वार्षिक दर से दो वर्षों का चक्रवृद्धि ब्याज और साधारण ब्याज का अंतर पैंसठ रुपये होगा। ये नोट कर लेना, इस प्रकार के क्वेश्चन आजकल बार बार पूछे जाते हैं, तो ऑप्शन नंबर ए राइट होगा यहाँ पे। नेक्स्ट क्वेश्चन, अट्ठासी किलोमीटर दूरी तय करने में एक पहिया एक हजार चक्कर लगाता है, तो इस पहिए का व्यास क्या होगा? तो साइकिल का पहिया हो या बाइक का पहिया हो, किसी का भी पहिया हो, पहिया हमेशा किस आकृति का होता है? वृत्ताकार आकृति का होगा। और क्षेत्रफल से संबंधित यदि आपके कोई ज़्यादा क्वेश्चन पूछता है तो वह वृत्त की परिधि और उसके क्षेत्रफल से संबंधित ही पूछेगा। तो यहाँ पे अट्ठासी किलोमीटर है, तो इसे मीटर में बदल देते हैं तो कितने हो जाएंगे? अट्ठासी हजार मीटर की दूरी तय करने के लिए एक पहिया हजार चक्कर लगाता है। तो एक चक्कर में कितनी दूरी तय कर रहा है? हजार का भाग दे देंगे, तीन जीरो से तीन जीरो काट देंगे, अट्ठासी मीटर की दूरी तय कर रहा है। और जब पहिया चक्कर लगाता है तो ये क्या काउंट होती है? इसकी परिधि काउंट होती है। परिधि आ गई अट्ठासी मीटर। वृत्त की परिधि का सूत्र होता है टू पाई आर, दो इंटू पाई का मान बाईस बटे सात इंटू आर हमें ज्ञात करनी है, बराबर दिया गया है अट्ठासी। अब जो आर के गुणा में है वो भाग में, बाईस दूने चौवालीस, तो चौवालीस भाग में, जो भाग में है तो सात गुणा में, ठीक है। चौवालीस से अट्ठासी दो बार कटेगा और सात दूने चौदह मीटर क्या आई है? वृत्त की परिधि आई है। पूछा क्या है प्रश्न में? सॉरी, त्रिज्या निकल कर आई है चौदह मीटर, परिधि तो अट्ठासी थी, वृत्त की त्रिज्या निकल कर आई है। पूछा क्या है? व्यास पूछा, तो व्यास हमेशा त्रिज्या का दुगुना होता है, त्रिज्या व्यास की आधी होती है। तो त्रिज्या चौदह आई है तो व्यास कितना हो जाएगा? चौदह दूने अट्ठाईस मीटर हो जाएगा, जो कि ऑप्शन नंबर सी में दिया गया, ऑप्शन नंबर सी राइट हो जाएगा यहाँ पे। नेक्स्ट क्वेश्चन, फिर से रेलगाड़ी का क्वेश्चन आया है। एक रेलगाड़ी 180 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से जा रही है, इसकी चाल कितने मीटर प्रति सेकंड है? ये लो, यही बात बताई थी पहले क्वेश्चन में कि जब रेलगाड़ी की चाल किलोमीटर प्रति घंटे में दी गई होती है तो हम क्या करते हैं, मीटर प्रति सेकंड में बदलने के लिए पाँच बटे अठारह से गुणा करते हैं, और मीटर प्रति सेकंड में होती है तो अठारह बटे पाँच में इसकी उल्टे कर देते हैं, ठीक है। तो पाँच बटे अठारह, अठारह से ये दस बार कट जाएगा, एक सौ अस्सी, दस को पाँच से गुणा करेंगे तो इसकी चाल कितनी आ जाएगी, पचास मीटर प्रति सेकंड, जो कि ऑप्शन डी में है। ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पाइप टंकी से संबंधित क्वेश्चन है, ये भी आपके पूछा गया क्वेश्चन है कि दो पाइप एक खाली टंकी को क्रमशः 20 मिनट तथा 30 मिनट में भर सकते हैं। यदि खाली टंकी में दोनों पाइपों को एक साथ खोल दिया जाए तो इसको भरने में कितना समय लगे। तो आपको बताया था कि जब दो ही व्यक्ति काम करते हैं या दो ही पाइप काम कर रहे हैं और दोनों एक ही दिशा में काम कर रहे हैं, यानी दोनों टंकी को भरने का काम कर रहे हैं और दोनों का एक साथ पूछा है, तो ऊपर दोनों को गुणा करना है और नीचे दोनों को जोड़ना है, तीस और बीस है पचास, ठीक है, उत्तर निकल कर आ जाएगा। जीरो से जीरो कट जाएगा, पाँच चौके बीस और चार तीन कितने हो जाएंगे, बारह मिनट में वह खाली टंकी को भर लेते। और यदि एक भरता और दूसरा खाली करता, ऐसी स्थिति में हम नीचे दोनों का अंतर कर लेते। नेक्स्ट क्वेश्चन, यदि बयालीस व्यक्ति किसी कार्य को पंद्रह दिन में समाप्त कर सकते हैं तो तीस व्यक्ति इस कार्य को कितने दिन में समाप्त करेंगे? तो बयालीस व्यक्ति पंद्रह दिन में करते हैं तो एक व्यक्ति कितने में करेगा, बयालीस इंटू पंद्रह। तीस कितने में करेंगे, तीस का भाग देंगे, पाँच के पहाड़े से यह कट जाएगा आपका तीन बार और तीस कट जाएगा छः बार, ठीक है। छः के पहाड़े से बयालीस कट जाएगा सात छक्के बयालीस, सात बार। सात को तीन से गुणा करेंगे तो इक्कीस दिन में तीस व्यक्ति इस कार्य को कंप्लीट कर देंगे। ऑप्शन नंबर डी राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, यदि तीन व्यक्ति चौदह दिन में तीन सौ छत्तीस साले बनाए तो आठ व्यक्ति पाँच दिन में कितनी साले बनाएंगे? ठीक है, तो यहाँ पे तीन व्यक्ति, एक लॉजिक आपको ध्यान रखना यहाँ पे एम डब्ल्यू टी का, ठीक है, एम डब्ल्यू टी, ये एम डब्ल्यू टी क्या होता है? इसका मतलब तो मेन कितने व्यक्ति हैं, डब्ल्यू कितने कार्य किया है, टी कितना टाइम लगा, कितने दिन लगे, कितने घंटे लगे, और इसी के अकॉर्डिंग जो प्रश्न में दिया गया है वैसा सेट कर दो, आपका उत्तर निकल कर आ जाएगा। कैसे आएगा, देखिए तीन व्यक्ति है, मेन कितने हो गए तीन, डब्ल्यू कितना कार्य करे तीन सौ छत्तीस बना रहे हैं, ठीक है, कितने टाइम में, चौदह दिनों में, ठीक है, जैसा दिया गया वैसा मत लिख लेना, ये एम डब्ल्यू टी के अनुसार लिखना। फिर नीचे जो दिया गया क्या दिया गया, आठ व्यक्ति है तो मेन के नीचे आठ लिख दिया, पाँच दिन है तो टाइम के नीचे पाँच लिख दिया, डब्लू हमारे पास कार्य पूछा है तो हमने डब्लू लिख दिया। अब आपको इस तरह वी शेप में गुणा करना है और जो बचे उसका भाग देना। आठ इंटू तीन सौ छत्तीस इंटू पाँच में तीन इंटू चौदह का भाग देना है। क्या किया, आठ इंटू तीन सौ छत्तीस इंटू क्या किया था हमने, पाँच, और भाग देना है किसका, चौदह इंटू तीन का, यही निकल कर आया था एम डब्ल्यू टी के फॉर्मूले से। अब इन्हें सरल कर लेते, तीन के पहाड़े से ये कितनी बार कट जाएगा, एक एक दो बार, एक सौ बारह बार, चौदह से ये आठ बार, आठ पंजे चालीस, और चालीस को आठ से गुणा करेंगे, आठ चौके बत्तीस और एक जीरो उतार दिया, तीन सौ बीस दिन में बनाएंगे। किस ऑप्शन में दिया गया, ऑप्शन नंबर डी राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन, यदि ए अनुपात बी बराबर तीन अनुपात चार, बी अनुपात सी बराबर आठ अनुपात नौ है तो ए अनुपात बी अनुपात सी, ये बताने की आवश्यकता नहीं है, प्रत्येक पेपर में ये क्वेश्चन आया है आपके, ठीक है। तो आपको बार बार बताया, ए लिखा, बी लिखा, सी लिखा, ठीक है, तीन लिखे, चार लिखे, आगे वाले के आठ लिखे, नौ लिखे, जो खाली है वो पास वाले लिखे, ठीक है। अब आपको कर लेना गुणा, आठ तीन चौबीस, आठ चौक बत्तीस, नौ चौके छत्तीस, काट लो, सरल कर लो, किससे काटोगे इसे? चार के पहाड़े से चौबीस छः बार कटेगा, बत्तीस आठ बार कटेगा और छत्तीस नौ बार कटेगा। छः अनुपात आठ अनुपात नौ, ऑप्शन नंबर ए राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक वस्तु को छः सौ पच्चीस रुपये में बेचने पर उतना ही लाभ होता है जितना इसे चार सौ पैंतीस रुपये में बेचने पर हानि होती है। इस वस्तु का विक्रय मूल्य कितना है? याद होगा कल वाले वीडियो में एक प्रश्न बताया था आपको कि एक संख्या को किस किसी से घटाने पर या किसी में जोड़ने पर उतना ही मान प्राप्त होता है। तो यहाँ पे हमें क्या करना, छः सौ पच्चीस रुपये में बेचने पर उतना ही लाभ होता है जितना चार सौ पैंतीस में हानि होती है। जब लाभ और हानि बराबर हो और दोनों ओर का विक्रय मूल्य दिया गया है, ऐसी स्थिति में वह संख्या क्या होगी? बीच की होगी। और बीच का मान आपको क्या होगा? औसत होगा। तो औसत ज्ञात कर लो इसका, दोनों का इस वस्तु का क्रय मूल्य निकल कर आ जाएगा छः सौ पच्चीस और चार सौ पैंतीस। ठीक है, जोड़ेंगे कितने आ जाएंगे? पाँच और पाँच दस, तीन दो पाँच और एक छः, छः और चार दस, एक हज़ार साठ है। कितने मान हो गए? एक और दो मान हो गए, तो दो का भाग दे दो। ठीक है, पाँच दूने दस, तीन जीरो, पाँच सौ तीस आएगा उसका क्रय मूल्य। ऑप्शन नंबर बी राइट हो जाएगा यहाँ पे। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक व्यक्ति के वेतन में पहले पचास प्रतिशत की वृद्धि कर दी गई, फिर पचास प्रतिशत की कमी कर दी गई, उस व्यक्ति को कितने प्रतिशत हानि हुई? आपको बार बार बताया, दस प्रतिशत की वृद्धि की, दस प्रतिशत की हानि की, बीस प्रतिशत की वृद्धि, बीस प्रतिशत की कमी, और ऐसी स्थिति में जब बराबर बराबर हो तो आपको ये भी पता निश्चित रूप से क्या होगी, हानि होगी। ये तो आपको देखना ही नहीं, आपके प्रश्न में ही लिख दिया कि हानि हुई है, कितनी हुई है, जितना दिया गया उससे गुणा करो आपस में और सौ का भाग दो। पचास प्रतिशत है तो पचास इंटू पचास बटे सौ, चालीस होता चालीस इंटू चालीस बटे सौ, बीस होता तो बीस इंटू बीस बटे सौ, जीरो से जीरो, जीरो से जीरो, पाँच पंजे पच्चीस, तो पच्चीस प्रतिशत की क्या हो गई, हानि हो गई। ऑप्शन नंबर सी राइट होगा यहाँ पे। नेक्स्ट क्वेश्चन, भाग के एक प्रश्न में भाजक भागफल का दस गुणा तथा शेष फल का पाँच गुणा, यदि शेष फल पर नहीं होगा, यहाँ पे कुछ मिसप्रिंटिंग हो जाती है रोजाना ही, छियालीस है तो भाज्य कितना है? बिल्कुल बच्चों जैसा क्वेश्चन है ये, आपकी चौथी पांचवी कक्षा में सिखाया जाता है कि भाज्य बराबर भाजक इंटू भागफल प्लस शेषफल, ठीक है, वही फॉर्मूला लगेगा यहाँ पे। कैसा, ये प्रश्न में जो दिया गया उसे पढ़ो पहले ध्यान से कि भाग का एक प्रश्न है उसमें भाजक भागफल का दस गुणा तथा शेषफल का पाँच गुणा, भागफल का तो दस गुणा है और शेषफल का पाँच गुणा, तो भाजक कितना निकल कर आ जाएगा, भाजक निकल कर आ जाएगा शेषफल का पाँच गुणा, क्योंकि हमारे पास शेषफल दिया गया और शेषफल का पाँच गुणा भाजक है, तो छियालीस को पाँच से गुणा कर लेते, छः पंजे तीस, पाँच सौ के बीस, तीन तेईस, दो सौ तीस आ जाएगा। और ये जो भाजक है ये भागफल का कितना है, ये दस गुणा, तो भागफल कितना आ जाएगा, भाजक में दस का भाग दे देंगे तो कितना आ गया, भाजक आ गया, सॉरी भागफल आ गया तेईस। अब आपके पास सूत्र है कि भाज्य बराबर भागफल इंटू भाजक इंटू भागफल, तो भाजक आ गया कितना आ गया, भाजक आ गया आपका तेईस, भागफल आ गया दो सौ तीस और प्लस शेषफल आ गया कितना छियालीस, जो कि प्रश्न में दिया गया है। उत्तर निकल कर आ जाएगा तैंतीस का स्क्वायर कितना होता है पाँच सौ उनतीस, एक जीरो दिया गया जीरो भी लगा दो और छियालीस जोड़ दो। बावन सौ नब्बे में छियालीस जोड़ेंगे तो कितने आ जाएंगे तिरपन सौ छत्तीस। ऑप्शन नंबर डी राइट होगा यहाँ पे। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक बटे तीन, दो बटे नौ, पाँच बटे छः और चार बटे सत्ताईस का लघुत्तम समापवर्तक। आपको बताया गया कि भिन्नों का एलसीएम और भिन्नों का एचसीएफ जब भी पूछा जाता तो जो पूछा जाता वो ऊपर वाली का लिखेंगे। हमारे पास भिन्ने एक बटे तीन है, दो बटे नौ है, पाँच बटे छः है और चार बटे सत्ताईस है। पूछा क्या लघुत्तम समापवर्त्य, तो ऊपर वाली का लघुत्तम समापवर्त्य निकाल। चार, पाँच, दो और एक का लघुत्तम समापवर्त्य आप सभी को पता है, इनका लय से बीस आएगा, ठीक है। और जो नहीं पूछा है वो नीचे वाली का, इनका क्या आ जाएगा मैं से, मैं से क्या आ जाएगा, मैं से इनका तीन आ जाएगा, तीन में भी जाता, नौ में भी जाता, छः में भी जाता, सत्ताईस में भी जाता, तो बीस बटे तीन इसका राइट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर सी राइट हो जाएगा यहाँ पे। नेक्स्ट क्वेश्चन और आज के गणित का लास्ट क्वेश्चन, उसके बाद के पांच क्वेश्चन आपके रीजनिंग के होंगे। औसत से संबंधित क्वेश्चन दिया गया है और औसत से संबंधित आपको पहले भी बताया था कि कन्फर्म क्वेश्चन पूछा जाएगा। यहाँ पे दिया गया कि एक कक्षा के 28 छात्रों के गणित में औसत प्राप्तांक 50 थे, ठीक है, तो कुल कितने हो जाएंगे। औसत का प्रश्न जैसा दिया गया वैसा लिखना आरंभ कर दो। 28 का 50 है तो कुल कितने अंक हो गए 28 के, गुणा कर लेते हैं, अट्ठाईस पंजे एक सौ चालीस, एक जीरो उतार देंगे, कुल चौदह सौ अंक लेकर आइए अट्ठाईस छात्र मिलकर। अब ये बोल रहा है कि आठ छात्रों द्वारा विद्यालय छोड़ दिए जाने पर, आठ छात्र अट्ठाईस में से आठ छोड़ देंगे तो कितने बच जाएंगे बीस। औसत प्राप्तांक में पांच अंकों की वृद्धि हो रही है, पहले पचास थे, पांच की वृद्धि मतलब कितने हो जाएंगे पचपन, तो यहाँ पे कुल कितने आ जाएंगे पचपन दूने एक सौ दस और एक जीरो ग्यारह सौ हो गई, ठीक है। तो विद्यालय में छोड़कर जाने वाले छात्रों का औसत, तो कितने अंक कम हो गए, चौदह सौ में से ग्यारह सौ गए तो तीन सौ कम हो गए। छात्र कितने कम हो गए, आठ छात्र कम हो गए, तीन सौ में आठ का भाग देना कितना आ जाएगा सैंतीस दशमलव पाँच। तो छोड़कर जाने वाले छात्रों का औसत कितना आ गया सैंतीस पॉइंट पाँच आ गया। ऑप्शन नंबर ए में है तो ऑप्शन नंबर ए राइट हो गया। तो ये थे आज के गणित के पंद्रह क्वेश्चन और आगे के पार्ट में हम पांच क्वेश्चन रीजनिंग के करेंगे, बिल्कुल आसान भी है, कुछ टफ भी है और आपके परीक्षा की दृष्टि से इम्पोर्टेंट भी है। पहला क्वेश्चन है, आपको रिलेशन बताना है कि जिस प्रकार तैरना का संबंध मछली से, मछली तैरती है तो रेंगता कौन है, चींटी तो नहीं रेंगती है, बछड़ा भी नहीं रेंगता, बंदर भी नहीं रेंगता, सांप रेंगता है। ऑप्शन नंबर सी राइट होगा यहाँ पे। आगे एक क्वेश्चन दिया गया, इसे अनुपात समानुपात का भी ले सकते हो और ज़्यादातर इस प्रकार के क्वेश्चन रीजनिंग में ही पूछे जाते हैं क्योंकि यहाँ पे दोनों में संबंध दिए गए हैं।
इक्कीस अनुपात तीन समानुपात पाँच सौ चौहत्तर, आगे क्वेश्चन मार्क दिया गया। तो इक्कीस का तीन से क्या संबंध होगा, वही पाँच सौ चौहत्तर का होगा। तो ऐसी स्थिति में हम वैसे भी कर सकते हैं आंतरिक पदों का गुणनफल बराबर बाह्य पदों का गुणनफल, या फिर हम इस प्रकार कर लेंगे कि तीन का इक्कीस में क्या संबंध है, तीन का इक्कीस में भाग देंगे तो सात आएगा, तो इसमें भी हम सात का भाग देंगे तो कितना आएगा, सात का भाग देंगे तो आठ सत्ते छप्पन, दो सत्ते चौदह, बयासी आएगा। ऑप्शन नंबर बी राइट होगा यहाँ पे। या फिर हम आंतरिक पदों का गुणनफल तीन इंटू पाँच सौ चौहत्तर बट्टे क्या कर देते हैं, बाह्य पदों का गुणनफल बाह्य कौन से इक्कीस है, भाग देंगे तो बचकर आ जाएगा एक और सात, फिर से सात का भाग देंगे वही उत्तर आएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक कोडिंग डिकोडिंग का क्वेश्चन है कि नंबर को किसी संख्या में कूटबद्ध किया गया, आगे उसी प्रकार के एक शब्द दिया गया, उसे किस प्रकार के देखिए नंबर को किस प्रकार लिखा, एन यू पहले दो शब्द उठाए और इसने यू वन उल्टा लिख दिया, ठीक है। इसी प्रकार लास्ट के दो उठाए और उल्टा लिख दिया, ई आर है तो आर ई लिख दिया, और बीच के शब्दों को भी इसने क्या लिखा, एम बी को क्या लिख दिया, बी एम लिख दिया, ठीक है। दो दो शब्दों को उल्टा लिख रहा, तो पहले दो उठाओ जी एच, इन्हें लिखो एच जी, लास्ट के दो उठाओ एस टी तो इन्हें लिख दो टी एस, और बीच का एक ही है तो वैसा लिख दो, दो होते तो उल्टा लिख देते, तो एच जी और टी एस जो कि ऑप्शन नंबर सी में है, तो ऑप्शन नंबर सी राइट हो जाएगा यहाँ पे। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से कौन सा अन्य तीन से भिन्न है? तीन किसी न किसी तरह से समान है और एक अलग है, आपको देखना अंतर। चावल दिया गया, गेहूं दिया गया, चना दिया गया, मूंगफली दिया गया, तीन में कोई संबंध है, एक में अलग। देखिए फसल के आधार पर देखिए तो यहाँ पे देखिए गेहूं क्या होती है, गेहूं होती है आपकी रबी की फसल होती है, चना भी रबी की फसल होती है, मूंगफली हमें पता है कि खरीफ की फसल होती है, परंतु चावल भी खरीफ की होती है, तो इससे तो होगा नहीं। यहाँ पे दूसरा लॉजिक देखते हैं, यहाँ पे देखिए चावल धान है, गेहूं भी धान है और चना भी धान है, परंतु मूंगफली तो तिलहन के रूप में काम में लेते हैं। ऑप्शन नंबर डी राइट हो जाएगा, ये तिलहन की फसल है। नेक्स्ट क्वेश्चन और आज के वीडियो का लास्ट क्वेश्चन ब्लड रिलेशन का क्वेश्चन है, और ब्लड रिलेशन का क्वेश्चन लगभग सभी परीक्षाओं में पूछा जाता है जिनमें रीजनिंग दी गई है, और आपकी सेना भर्ती परीक्षाओं में भी ब्लड रिलेशन का विशेषकर टॉपिक दिया गया है। टॉपिक है और क्वेश्चन बिल्कुल आसान है कि सतीश की ओर इंगित करते हुए अशोक ने कहा। मैंने आपको बार बार बताया है कि इन लाइनों को पढ़ते समय इन लाइनों को खुद समझ के पढ़ो कि इंगित करते हुए कौन बोल रहा, अशोक बोल रहा, तो अशोक खुद को समझो कि मैं अशोक हूँ और मैं बोल रहा हूँ, सतीश की ओर इशारा करते हुए कि वह मेरी बहन, मेरी बहन के इकलौते भाई, और मेरी बहन का इकलौता भाई कौन होगा, मैं खुद होऊंगा, बहन का भाई तो खुद ही होगा, और भाई का पुत्र मतलब वह मेरा पुत्र है। तो सतीश की ओर इंगित करते हुए अशोक कहता है कि वह मेरा पुत्र है। तो बताओ सतीश अशोक से कैसे संबंधित है, तो पुत्र ही है, पुत्र बोल रहा, तो ऑप्शन नंबर ए राइट हो जाएगा।
तो ये थे आज के 20 क्वेश्चन और नेक्स्ट पार्ट में हम बात करने वाले हैं। इसी तरह ये सीरीज फिर 20 क्वेश्चन आएंगे और ये कंटिन्यू चलती रहेगी। रोजाना आपको दोपहर एक बजे वीडियो मिलेगा और इसके अलावा राम सिंह यादव की पुस्तक के पेपर सेट भी मिलते रहेंगे। पुराने वाले पेपर सेट देखने के लिए आप डिस्क्रिप्शन में जो प्लेलिस्ट की लिंक दी गई है वहाँ से जाकर देख सकते हो। इसके अलावा हेराल्ड पुस्तक के पूरे 50 पेपर भी हमारे द्वारा करवाए गए हैं, उनकी भी प्लेलिस्ट की लिंक आपको मिल जाएगी डिस्क्रिप्शन में। और आगे भी आपकी ये सीरीज कंटिन्यू चलती रहेगी और रोज़ाना हम कुछ ना कुछ नई शुरुआत लेकर आएंगे। तो रोज़ाना समय पर वीडियो पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना आपका बनता है। इसी प्रकार यदि आपका सहयोग बना रहेगा तो एक दिन हम आपके सामने बहुत कुछ लेकर आएंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत। अपनी तैयारी को जांचिए, परखिए और मेहनत में लगे रहिए।